तो दोस्तों आपका भाई फिर से एक और धमाकेदार और डिमांडिंग टॉपिक के ऊपर वीडियो लेकर आ चुका है। तो दोस्तों आप में से बहुत सारे जन मुझे बोल रहे थे कि भैया हम अपने Android TV में windows 11 कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं, और बहुत सारे लोगों की इसमें प्रॉब्लम भी आ रही थी दोस्तों, जो कि मैंने सबसे पहली बार मैंने वीडियो बनाई थी कि windows 11 अपने Android TV में कैसे इंस्टॉल कर सकते हो। तो बहुत सारे जनों को APK में एरर आ रहा था, कोई इंस्टॉल नहीं कर पा रहा था। तो दोस्तों आज मैं आपको बहुत ही तगड़ा सोल्यूशन बताने वाला हूँ कि आप अपने Android TV में windows 11 कैसे इंस्टॉल कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो को करते हैं। तो दोस्तों आपको अगर अपने Android TV में windows 11 को इंस्टॉल करना है तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले आपको send files to TV application को अपने Android TV के गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लेना है।
शुरू।
इसके बाद दोस्तों आपको send files to TV application को ओपन करना है और दोस्तों ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे। तो आपको सब दो दूसरा ऑप्शन दिखाई देगा दोस्तों रिसीव, तो आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको अपने एंड्रॉयड मोबाइल पर आ जाना है और अपने मोबाइल पे दोस्तों आपको यही सेम एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेनी है, सेंड फाइल्स टू टीवी। इसके बाद दोस्तों आपका टीवी और मोबाइल सेम वाईफाई से कनेक्ट होने चाहिए। इसके बाद दोस्तों ये मेरा TECHNICAL ATHANG ग्रुप है, Telegram group, तो यहाँ पे मैंने लेटेस्ट APK सेंड किया है windows 11 का। तो दोस्तों आपको कुछ नहीं करना, आपको यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे शेयर पे क्लिक करना है। आप जैसे ही शेयर बटन पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे दिखेगा सेंड फाइल्स टू टीवी। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपके टीवी का नाम आ जाएगा। मेरे टीवी का नाम यूनियन टीवी है, तो आपके टीवी का नाम जो भी होगा यहाँ पर आ जाएगा। तो हम जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं तो ये देखिए हमारे windows 11 जो हमने APK फाइल सेंड की थी मोबाइल से, डायरेक्ट हमारे टीवी पर आ चुकी है, ये देखिए। इसके बाद दोस्तों आपको करना, आपको एक दो मिनट रुक जाना है, थोड़ा लोडिंग में टाइम लेता है। ये देखिए यहाँ पे हमारा हमको दिख गया सक्सीडेड करके, यानी कि हमारी APK फाइल इसमें सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुकी है। इसके बाद दोस्तों आपको करना, आपको यहाँ पे रिमोट के नीचे की बटन प्रेस करनी है और यहाँ पे हमें ओके पे प्रेस करना है। आप जैसे ही ओके पे प्रेस करोगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन आएगा ओपन का, तो आप जैसे ही ओपन पे क्लिक करोगे तो ये देखिए हमारे यहाँ पे windows 11 यहाँ पे सक्सेसफुली यहाँ पे आ चुका है और यहाँ पे आपको इंस्टॉल बटन पे क्लिक कर देना है।
तो ये देखिए दोस्तों
ये देखिए हमारे यहाँ पे windows 11 सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको डन का ऑप्शन दिखेगा, इस पर हमें क्लिक करना है और दोस्तों इस यहाँ पे फिर हमें होम पे होम बटन पे क्लिक कर देना है। और दोस्तों आपको इस एप्लीकेशन को कहीं पे भी ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, या तो ना तो आपको साइड डॉट लॉन्चर यूज़ करना है, ना तो आपको सेटिंग में जाके इस एप्लीकेशन को ढूंढना है। आपको ये एप्लीकेशन डायरेक्टली आपको होम स्क्रीन पर ही देखने के लिए मिल जाएंगी। और दोस्तों ये पूरी सेफ एप्लीकेशन है। और दोस्तों अगर आपको अपने टीवी में windows 11 को सक्सेसफुली यूज़ करना है तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले आपको एक माउस की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि दोस्तों बिना माउस से आप windows 11 को नहीं यूज़ कर पाओगे। और दोस्तों ये मार्केट में लगभग माउस 200-300 रुपीज़ का मिलता है, तो आप इसे खरीद के ही फिर windows 11 आप आसानी से इंस्टॉल कर पाओगे, मतलब आसानी से आप इसे यूज़ कर पाओगे।
तो चलिए दोस्तों, मैं भी आपको इसे ओपन करके बताता हूँ और पूरी सेटिंग्स बताता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पे windows 11 को ओपन कर लिया है। यहाँ पे ये थोड़ा दोस्तों एक दो मिनट का टाइम लेता है। ये देखिए यहाँ पे आपको पूरा दिख जाएगा इसका इंटरफेस। ये देखिए ये तो दोस्तों अब आपको यहाँ पे पूरी कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन है दोस्तों, तो आपको पूरे स्टेप सेम टू सेम आपको अप्लाई कर देने हैं। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको सबसे पहले ऑप्शन दिखेगा इंग्लिश, तो इसको ऐसे ही रहने देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखेगा नेक्स्ट, तो हमें नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको दिखेगा विंडोज़ इंस्टॉल नाउ। तो ये देखिए अभी यहाँ पे मैंने इंस्टॉल पे क्लिक कर दिया। और दोस्तों ये देखिए अभी यहाँ पे यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिखेंगे, upgrade this PC now, create installation media for another PC. तो आपको सबसे पहले ऑप्शन जो दिखेगा इस पर हमें टिक कर देना है और यहाँ पे हमें नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों ये थोड़ी इंस्टॉलेशन प्रोसेस लेता है, क्योंकि हमारे टीवी में windows 11 इंस्टॉल हो रहा है ना, तो इससे थोड़ा इंस्टॉलिंग प्रोसेस लेता है ये। हार्डली दोस्तों फाइव टू टेन सेकेंड्स लेता है। ये देखिए हमारे यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है। यहाँ पे अभी आपको लाइसेंस एंड टर्म्स दिखाई देंगे, तो इसे हमें एक्सेप्ट कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे लिखा है रेडी टू इंस्टॉल, तो आपको इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। ये देखिए दोस्तों यहाँ पे थोड़ा गेटिंग डिवाइस रेडी हो रहा है अभी। और दोस्तों क्योंकि दोस्तों अब आपको माउस की हंड्रेड परसेंट आपको ज़रूरत लगने वाली है, क्योंकि दोस्तों बिना माउस से windows 11 आप ऑपरेट नहीं कर पाओगे। ये देखिए गेटिंग डिवाइस रेडी यहाँ पे लिख के आ रहा है। और काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है दोस्तों ये windows 11, आपको पूरा ये फील प्रोवाइड करती है अपने Android TV में windows 11 का। ये देखिए दोस्तों अभी यहाँ पे लिखा है लेट्स नेम योर पीसी, तो आपको यहाँ पे अपने पीसी का नाम लिख देना है। तो ये देखो दोस्तों मैं अभी यहाँ पे लिख रहा हूँ ETHANG करके, आप भी यहाँ पे अपना कौन सा भी नाम डाल सक डाल सकते हो। देखिए मैंने यहाँ पे डाल दिया। अभी आपको यहाँ पे प्रेस करना है, यहाँ पे यहाँ पे आपको दिखेंगे ऑप्शन नेक्स्ट करके, तो इस पर हमें क्लिक करना है। अब जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं दोस्तों, ये हार्डली दोस्तों फाइव टेन सेकेंड्स का लोडिंग टाइम लेता है। उसके बाद आपके सामने ये तो ये देखिए दोस्तों हमारे यहाँ पे windows 11 अपने Android TV में सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। ये देखिए आपको यहाँ पे पूरे फीचर्स देखने के लिए मिल जाते हैं। ये देखिए सर्च का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। और दोस्तों ये देखिए अभी आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आप यहाँ पे आपको wifi, Bluetooth, volume sound, night light, ये सब आपको फंक्शंस देखने के लिए मिल जाते हैं, सेटिंग्स देखने के लिए मिल जाती है दोस्तों। ये देखिए system, phone, account, network, devices, और यहाँ पे आपको पूरा आपका फाइल मैनेजर भी देखने के लिए मिल जाता है दोस्तों। ये देखिए फाइल मैनेजर जैसे कि मैंने अभी ओपन किया है, ये देखिए आपको यहाँ पे क्रॉस पे क्लिक कर देना है। तो ये देखिए अभी आप यहाँ पे दिस पीसी में अगर जाऊँगे तो आपके देखिए पूरे लोकल डिस्क दिखाई देंगे, डाउनलोड्स का वगैरह। फिर दोस्तों हम यहाँ पे क्रॉस के बटन पे प्रेस करेंगे तो ये देखिए आपको यहाँ पे Spotify, Paint, Microsoft store, Microsoft store में जाऊँगे तो आपको यहाँ पे पूरे विंडोज़ के गेम्स देखने के लिए मिल जाएंगे। इससे कोई दिक्कत की प्रॉब्लम आपको आने नहीं वाली। और दोस्तों अगर आपको इस एप्लीकेशन को क्लोज़ करना है तो आपको बस अपने एंड्रॉयड रिमोट पे होम बटन को प्रेस करना है। देखिए होम बटन को जैसे ही हम प्रेस करते हैं तो हम अपने नॉर्मल इंटरफेस पे आ जाते हैं।
तो दोस्तों अगर आपको कुछ भी डाउट आता है अपने Android TV रिलेटेड या Fire tv स्टिक रिलेटेड या एंड्रॉयड बॉक्स रिलेटेड, तो आप मुझे कमेंट करके वो डाउट बता सक मुझे बता सकते हो। या तो दोस्तों आप मुझे इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर मेरे Telegram group पर भी मुझे मैसेज कर सकते हो, जो कि दोस्तों मेरा दूसरा ग्रुप है TECHNICAL ATHANG DISCUSSION, वहाँ पे आप मेरे साथ डिस्कस कर सकते हो अपने डाउट, तो मैं आपको हंड्रेड परसेंट सोल्यूशन आपको प्रोवाइड कर देता हूँ। और दोस्तों जाने से पहले याद रखिए, मैंने इस Windows 11 APK file मेरे Telegram group पे मैंने सेंड की है, जिसका नाम है TECHNICAL ATHANG। आपको मेरे TECHNICAL ATHANG Telegram group की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने के लिए मिल जाएंगी, वहाँ से आप मेरे Telegram group पर ज्वाइन हो जाना। और दोस्तों प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को SUBSCRIBE करें, ताकि आपको ऐसे Android TV related amazing content देखने के लिए मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में।